नमस्कार दोस्तों, Indian Travel Online में आपका एक बार फिर से स्वागत है। रोजाना की लाइफ से अगर आप बोर हो गए हैं और कहीं घूमने का प्लान बना रहे हैं तो यहाँ आज आपको इस वीडियो में 10 जगह के बारे में बताएँगे। जानिए उन जगह के बारे में जहाँ आप सस्ते में अपना पूरा ट्रिप कर सकते हैं। उत्तर भारत में कई ऐसी जगह हैं जो बजट डेस्टिनेशन है, जहाँ हम खर्च में, कम खर्च में शानदार यात्रा का आनंद ले सकते हैं। इस वीडियो में 10 डेस्टिनेशन के बारे में बताने जा रहे हैं। इनमें नंबर एक पर है ऋषिकेश और हरिद्वार। ऋषिकेश और हरिद्वार उत्तराखंड के अंदर है। यहाँ पर घूमने के लिए गंगा आरती, लक्ष्मण झूला, राम झूला, त्रिवेणी घाट, नीलकंठ महादेव जैसी जगह देखने के लिए है। और यहाँ पर एडवेंचर गतिविधि में रिवर राफ्टिंग, योगा और मेडिटेशन आता है। दोस्तों, यहाँ पर आप पाँच सौ रुपये से आठ सौ रुपये के लिए एक दिन में आपको बजट होटल मिल जाएँगे। अगर खर्चे की बात करें तो 1500 से 2000 रुपये रोजाना एक आदमी का खर्च यहाँ आता है। नंबर दो पर है मनाली। मनाली हिमाचल प्रदेश के अंदर है और बड़ा ही खूबसूरत हिल स्टेशन है। यहाँ पर घूमने के लिए सोलंग वैली, हिडिंबा देवी मंदिर, वशिष्ठ कुंड, मनु मंदिर और रोहतांग पैसी पास जैसी जगह है। यहाँ पर एडवेंचर गतिविधियों में ट्रैकिंग, पैराग्लाइडिंग, स्नोफॉल, सीजन में स्नो स्पोर्ट्स भी यहाँ पर बड़ी शानदार जगह बन जाता है। दोस्तों, यहाँ पर आपका दो हज़ार रुपये से पच्चीस सौ रुपये एक आदमी का खर्च आएगा। नंबर तीन पर है शिमला। शिमला हिमाचल प्रदेश की राजधानी है और हिमाचल का बड़ा ही शानदार हिल स्टेशन है। यहाँ पर घूमने के लिए माल रोड, जाखू मंदिर, क्राइस्ट चर्च, कुफरी जैसी जगह है और ट्रैकिंग के लिए ट्रैकिंग, हाइकिंग और शॉपिंग जैसी एडवेंचर गतिविधियाँ हैं। यहाँ पर विजिट करने के लिए पंद्रह हजार रुपये से दो हजार रुपये एक आदमी का हो सकता है।
नंबर चार पर है धर्मशाला और मैकलोडगंज। ये भी हिमाचल प्रदेश के अंदर है और बड़ी ही खूबसूरत जगह है। यहाँ घूमने के लिए तसुंग खाक कॉम्प्लेक्स, भागसू जलप्रपात, त्रिउंड ट्रैक और दलाई लामा टेंपल जैसी जगह देखने के लिए हैं। यहाँ पर एडवेंचर गतिविधियों में ट्रैकिंग, बौद्ध संस्कृति का बड़ा नज़दीकी से अनुभव मिलता है। दोस्तों, यहाँ पर 1500 से 2000 रुपये तक एक आदमी का खर्चा आ जाता है। नंबर पाँच पर है नैनीताल। नैनीताल उत्तराखंड का बड़ा ही शानदार हिल स्टेशन है। यहाँ घूमने के लिए नैनी झील, नैना देवी मंदिर, स्नो व्यू पॉइंट जैसी जगह हैं और एडवेंचर के लिए बोटिंग, हाइकिंग जैसी गतिविधियाँ हैं। यहाँ पर एक आदमी का पंद्रह सौ रुपये से दो हज़ार रुपये का एक दिन का खर्चा है। नंबर छः पर है अल्मोड़ा और कौसानी, जो उत्तराखंड के अंदर है। यहाँ घूमने के लिए कसार देवी मंदिर, चौबटिया गार्डन, कौसानी टी एस्टेट जैसी जगह है और एडवेंचर के लिए हिमालय का बड़ा शानदार नज़ारा नज़दीकी से आप देख सकते हैं, प्रकृति में आप समय बिता सकते हैं। यहाँ का खर्च बारह सौ रुपये से पंद्रह सौ रुपये है। नंबर सात पर कसोल और तोस आता है, जो हिमाचल प्रदेश के अंदर है। यहाँ घूमने के लिए पार्वती घाटी, मलाना, मणिकर्ण जैसी जगह है और ट्रैकिंग के लिए कैंपिंग और ट्रैकिंग पॉइंट हैं। यहाँ पर एक आदमी का खर्चा पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये आता है। नंबर आठ पर है वाराणसी, जो उत्तर प्रदेश के अंदर है। यहाँ पर घूमने के लिए काशी विश्वनाथ मंदिर, दशा मेष घाट, अस्सी घाट जैसी जगह है और भारत का टॉप होली पैलेस है। हजारों लाखों की संख्या में श्रद्धालु यहाँ घूमने के लिए जाते हैं। यहाँ पर विशेष गतिविधियों में गंगा आरती और मंदिर का दर्शन शामिल है। यहाँ पर आपका एक हज़ार रुपये से पंद्रह सौ रुपये एक दिन का आ सकता है। नंबर नौ पर है अमृतसर। अमृतसर पंजाब में है और स्वर्ण मंदिर के लिए बड़ा ही मशहूर है। यहाँ पर घूमने के लिए स्वर्ण मंदिर, जलियांवाला बाग, वाघा बॉर्डर जैसी जगह है और विशेष गतिविधियों में यहाँ पर वाघा बॉर्डर का परेड देखने लायक होता है। यहाँ का खर्चा एक हज़ार से पंद्रह सौ रुपये एक आदमी का आ जाता है।
नंबर दस पर है जयपुर, जो राजस्थान के अंदर है। यहाँ पर घूमने के लिए आमेर का किला, नाहरगढ़ का किला, हवा महल, जंतर मंतर, सिटी पैलेस जैसी जगह है। और यहाँ पर विशेष गतिविधियों में ऐतिहासिक स्थलों का विजिट और स्थानीय भोजन बड़ा ही आनंद में लगता है। यहाँ पर एक आदमी का बारह सौ रुपये से पंद्रह सौ रुपये तक खर्चा आ जाता है। दोस्तों, आप लोगों को बता दें, जब आप विजिट पर जाएं तो ट्रेन और बस यात्रा सस्ती होती है, इसलिए जहां संभव हो वहां पर बस और ट्रेन से विजिट करें। बजट में स्वादिष्ट भोजन के लिए स्ट्रीट फूड और लोकल ढाबों का आनंद लें। बड़ा ही स्वादिष्ट भोजन वहां का होता है। इसमें ठहरने और खाने का खर्च कम आता है। आप होम स्टे या फिर कम बजट का होटल चूज कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप सात दिन से और दस दिन तक का अगर बजट में अपना यहाँ का ट्रिप बनाते हैं तो एक आदमी का सात हज़ार रुपये से दस हज़ार रुपये तक खर्चा आ जाता है। इन डेस्टिनेशनों पर आप कम बजट में एक शानदार यात्रा का अनुभव ले सकते हैं और इनके बारे में कोई भी जानकारी आपको लेना है या टूर पैकेज के बारे में पता करना है तो आप Indian Travel Online में कॉल कर सकते हैं। दोस्तों, आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगे तो कृपया शेयर और लाइक ज़रूर करें। नमस्कार।